हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। तो आज मैं आपसे अपनी TIFR response sheet share करने जा रहा हूँ कि जैसे कि मैंने आप सभी से वादा किया था, अगर मेरे 2000 सब्सक्राइबर हो जाएंगे तो मैं अपनी रिस्पॉन्स शीट आपसे शेयर करूँगा। तो आज मैं आपको दिखाता हूँ अपनी रिस्पॉन्स शीट TIFR की कि मैंने कितने नंबर ऑफ़ क्वेश्चन अटैम्प्ट किए थे और क्या-क्या उनके आंसर थे। देख सकते हैं ये मेरी रिस्पॉन्स शीट है। हाँ, pradeep rawat, हाँ, 7 तारीख को पेपर हुआ था। तो देखिए आप, ये फर्स्ट क्वेश्चन है जिसे मैंने अटैम्प्ट नहीं किया हुआ है। आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन में हाँ, डैश डैश आ रखा है। ये सेकंड क्वेश्चन है ऑर्गेनिक के रिगार्डिंग जिसे मैंने अटैम्प्ट किया हुआ है और ऑप्शन यहाँ पे फिल किया हुआ है एक। थर्ड आप देख सकते हैं, फिर मैंने क्वेश्चन अटैम्प्ट नहीं किया, ये भी ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक का क्वेश्चन है और ऑर्गेनिक मिक्स कह सकते हैं आप। और फोर्थ क्वेश्चन भी मैंने अटैम्प्ट नहीं किया हुआ। और फिफ्थ क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे अटैम्प्ट किया हुआ है, हाँ, फोर्थ आंसर इसका। और सिक्स्थ क्वेश्चन भी मैंने अटैम्प्ट किया हुआ है। सेवन्थ मैंने अटैम्प्ट किया हुआ है। यहाँ पे एट्थ क्वेश्चन मैंने अटैम्प्ट नहीं किया हुआ, मैथमेटिकल पोर्शन है। और नाइन्थ क्वेश्चन आप देख सकते हैं मैंने अटैम्प्ट किया हुआ है, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेटिव वाला। टेंथ क्वेश्चन क्वांटम का अटैम्प्ट किया हुआ है। और इलेवेंथ क्वेश्चन मैंने अटैम्प्ट किया हुआ है। जनरली सी सॉरी TIFR में जो क्वेश्चन होते हैं 40 होते हैं, तो ट्वेल्थ क्वेश्चन आप देखें मैंने अटैम्प्ट किया हुआ है और 13 नहीं किया हुआ और 14 भी नहीं किया हुआ, 15 मैंने अटैम्प्ट किया हुआ है। गोल्ड की ऑक्सीडेशन स्टेट बतानी थी इसमें, और 16 भी मैंने अटैम्प्ट किया हुआ है और 17 भी मैंने अटैम्प्ट किया हुआ है और 18 भी मैंने अटैम्प्ट किया हुआ है, 19 भी मैंने अटैम्प्ट किया हुआ है और 20 मैंने अटैम्प्ट नहीं किया हुआ। और 21 आप देखिए मैंने अटैम्प्ट किया हुआ है, काइनेटिक्स के रिगार्डिंग क्वेश्चन है। 22 मैंने अटैम्प्ट किया हुआ है, 23 नहीं किया हुआ, 24 नहीं किया हुआ, सॉरी 24 किया हुआ है और 25 भी किया हुआ है। हाँ, 26 मैंने अटैम्प्ट किया हुआ है और 27 मैंने अटैम्प्ट नहीं किया हुआ, 28 किया हुआ है, 29 मैंने अटैम्प्ट नहीं किया हुआ, 30 भी नहीं किया, 31 किया है ऑर्गेनिक का, 32 भी किया हुआ है ऑर्गेनिक का, 33 भी अटैम्प्ट किया है और 34 नहीं किया, 35 भी अटैम्प्ट किया हुआ है, 36 अटैम्प्ट किया हुआ है, 37 किया हुआ है और आप देख सकते हैं 38 ऑर्गेनिक का या ये इनऑर्गेनिक का क्वेश्चन है, ऑर्गेनोमेटेलिक का, वो मैंने अटैम्प्ट नहीं किया हुआ।
और थर्टी नाइन क्वेश्चन मैंने अटैम्प्ट किया हुआ है और फोर्टी क्वेश्चन मैंने अटैम्प्ट नहीं किया हुआ। तो आप देख सकते हैं कि जनरली जो ये रिस्पॉन्स शीट है इसमें आपको एक बात देखने को मिलेगी कि जो नंबर ऑफ़ क्वेश्चन है मैंने काफ़ी कम अटैम्प्ट किए हुए हैं और मैं आपको बताऊं एग्जैक्ट नंबर तो ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन ओनली मैंने अटैम्प्ट किए हुए हैं और फोर्टीन क्वेश्चन मैंने लीव किए हुए हैं। तो मेरे को जो TIFR से जानने को मिला वो यही कि आपको नंबर ऑफ़ क्वेश्चन कम अटैम्प्ट करने पर कोशिश करनी है कि आप सही अटैम्प्ट करें। और इस चीज़ से मुझे लगता है कि आपको चांस मिलता है इंटरव्यू का मुंबई के अंदर। जितने नंबर ऑफ़ नेगेटिव मार्किंग आपकी कम होगी उतने ज़्यादा आपको चांसेस मिलेंगे कि आप TIFR mumbai में भी इंटरव्यू दे पाएँ। क्वेश्चन आप कम करें पर ठीक करें। और जो पेपर है मैं आपको बताऊं, मैंने इसकी तैयारी ज़्यादा नहीं की थी। मतलब जनरली बच्चे मुझसे प्रीवियस ईयर मांग रहे हैं तो मैं ये कहूँगा मैंने कोई प्रीवियस ईयर नहीं देखे थे। अगर आप अच्छे से CSIR NET GATE की भी तैयारी करते हैं तो आप TIFR का एग्ज़ाम इंटरव्यू तक तो ईज़िली क्लियर कर पाते हैं। और इंटरव्यू के बाद अब डिपेंड करता है कि आप कितना अच्छा इंटरव्यू देते हैं और वहाँ नंबर ऑफ़ सीट्स कितनी है। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और आपको ये क्लियर हुआ होगा कि आपको इतने ज़्यादा नंबर ऑफ़ क्वेश्चन अटैम्प्ट नहीं करने होते हैं। और आगे भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। Thank you.